Hello, welcome to Study Classes. तो आज हम बात करने वाले हैं कि आप इंग्लिश में एप्लीकेशन कैसे लिख सकते हो। सब्जेक्ट ये है कि आप एक स्कूल के टीचर हैं और आपको Half Day की छुट्टी चाहिए स्कूल से, ठीक है। तो ऐसे सारे वीडियोस देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और दूसरे एप्लीकेशन, English Application, हिंदी निबंध या आवेदन पत्र संबंधित कोई भी वीडियो चाहिए किसी भी विषय में, किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो कि दीदी इसके ऊपर निबंध चाहिए या फिर इस सब्जेक्ट को ध्यान में रखते हुए हम आवेदन पत्र कैसे लिखें, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अ, सबसे पहले देखिए आप लोगों को क्या लिखना है कि लिखना है कि टू द प्रिंसिपल, ठीक है, टू द प्रिंसिपल। फिर स्कूल नेम लिखना है आप लोगों को कि आप कौन से स्कूल के टीचर हैं, स्कूल का एड्रेस और यहाँ पे डेट देना है आप लोगों को, ठीक है। फिर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट मैंने क्या कहा कि आप स्कूल के टीचर हैं और आपको स्कूल से Half Day की छुट्टी चाहिए, तो सब्जेक्ट में आप लोगों को लिखना है कि application for Half Day leave for a medical checkup. आपका कोई भी रीज़न हो तो आप लोग यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने मेडिकल चेकअप लिखा है। तो क्या आवेदन पत्र इस, जैसे हम लोग लिखते हैं ना विषय में, हिंदी में लिखते हैं विषय में आवेदन पत्र छुट्टी के लिए या फिर किसी भी चीज़ के लिए, तो application for Half Day leave for a medical checkup, ठीक है, ये लिखना है आप लोगों को। फिर लिखना है कि रिस्पेक्टेड सर, आप प्रिंसिपल को आवेदन पत्र देने वाले हैं, जाहिर सी बात है आप स्कूल के टीचर हैं, तो लिखना है respected sir, with due respect I want to say that I am Tiyasha Sil. आप लोगों को यहाँ पे अपना नाम लिखना है, working in your school as a English teacher, ठीक है, मतलब आदरणीय सर, विद ड्यू रिस्पेक्ट, सम्मान के साथ मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं तियाशा आपके स्कूल में एज अ इंग्लिश टीचर यानी इंग्लिश टीचर काम कर, काम करती हूँ, इंग्लिश टीचर के रूप में आपके स्कूल में मैं काम करती हूँ। I would like to inform you that I have to visit doctor for my medical checkup. मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहती हूँ कि मुझे, अ, डॉक्टर के पास अपने मेडिकल चेकअप के लिए जाना है। At that time taken an appointment on the date, आप लोगों को यहाँ पे डेट देना है कि कौन से तारीख को आप लोगों को छुट्टी चाहिए। Date at three o'clock at noon, दोपहर में मुझे तीन बजे इतनी डेट को, अ, इतने डेट में मेरा एक डॉक्टर के पास अपॉइंटमेंट है, ठीक है, ये आप लोगों को लिखना है। यहाँ पे आप लोग डेट मेंशन कर देना और टाइम मेंशन कर देना, हो जाएगा काम। और एक बार पढ़ के देखते हैं। Respected sir, with due respect I want to say that I am Tiyasha Sil, working in your school as a English teacher. I would like to inform you that I have to visit doctor for my medical checkup.
क्या करना है, मुझे डॉक्टर के पास विजिट करना है मेरे मेडिकल चेकअप के लिए। At the time taken an appointment on the date at three o'clock at noon. मेरा एक अपॉइंटमेंट है दोपहर के तीन बजे, ठीक है। Therefore therefore I request you to kindly grant me a leave absence for half day. तो आप मुझे कृपया करके मेरे रिक्वेस्ट को मानिए, मतलब मैं मैं जो आवेदन कर रहा हूँ वो आप मानिए, ठीक है। मैं जो आवेदन कर रही हूँ आपके सामने वो मानिए और मुझे Half Day की छुट्टी दीजिए। I will be very much grateful if you grant my leave request. अगर आप मेरे लीव रिक्वेस्ट को मानते हैं तो मैं आपके लिए काफ़ी ग्रेटफुल रहूँगा। फिर आपको यहाँ पे इधर लेफ्ट साइड में थैंकिंग यू लिखना है, दूसरे साइड में योर सिंसियरली और आपका नाम और आप किस पद पे हैं, स्कूल में किस पद पर है आप, लाइक इंग्लिश टीचर हैं तो इंग्लिश टीचर, मैथ्स टीचर हैं तो मैथ्स टीचर, वहाँ पे आपको नीचे में लिख देना, ठीक है। इतना ही आपको करना है अगर आपको अपने स्कूल से Half Day का लीव चाहिए। अब देखिए यहाँ पे मैंने टीचर के लिए लिखा है, ठीक है, टीचर के लिए। तो अगर आप स्कूल में टीचर नहीं बल्कि स्टूडेंट है तो भी आप इसको ऐसे ही लिख सकते हैं। सब्जेक्ट में application for half day for a medical checkup ये लिख दिया आपने, लेकिन यहाँ पे आपको लिखना है with due respect I want to say that I am Tiyasha Sil student of your school. यहाँ पे सिर्फ स्टूडेंट लिख देना है। यहाँ पे जैसे कि मैंने लिखा था working in school as a English teacher, जैसे कि हम लोग लिखते हैं ना हिंदी में कि मैं आपके विद्यालय का कक्षा पाँचवीं या कक्षा दसवीं का छात्र हूँ, तो यहाँ पे आप लोगों को बस working in school as English teacher के बदले आप लोगों को लिख देना है स्टूडेंट ऑफ योर स्कूल, बस आप लोगों का काम बन जाएगा। फिर आप लोग पूरा ऐसे करके चीज़ों को लिख सकते हैं। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूले। कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, कोई और दिक्कत हो तो वीडियो को शेयर कीजिए और मेरे Instagram अकाउंट को भी फॉलो कर सकते हैं।